कि देखो बचो आज का हमारा टोपिय का क्रिश्चोफ रूल इसको यूज करते हैं किसी कॉंप्लेक्स सर्कृट में करन्ट निकाल लेगे लिए ठीक है करन्ट को कैसे कैल्कुरेट कर सकते हैं तो हम शुरू करेंगे सिंपल सर्कृट से उसके बाद जब कोशन करेंगे एक कॉंप्लेक्स सर्कृट बनता है तो उसमें कहीं सारे वायर आप उसमें जोइन होते हैं किसी एक जंक्शन पर माल लेते हैं वह जंक्शन हमारा पी है ठीक है अब क्या होता है कि अलग-अलग डारेक्शन से अलग-अलग वायर से इस पॉइंट पर करन्ट आता है और यह क्लोस लेक्ट्रीक सर्कृट थिक है कोई भी सर्कृट एवह तो क्लोस तो नहीं है तो उससे जो भी करन्ट है उन सबको हमको एड करना होता है ठीक है और एड करके कितना मिलता है जीरोब इसका मतलब कि यह जो जनक्शन है इसके आई-1, i2, i3 इनकमिंग वापस आपार और जो उसको लीव करेंगे उसको लेते हैं नेगेटीव तो इस केस में हमको i1 प्लस i2 प्लस i3 माइनस i4 एकवल टू जीरो ठीक है अब अगर मैं i4 को ले जाओं राइट साइड की तरफ तो यह जाएगा मेरा i1 प्लस i2 प्लस i3 एकवल टू i4 ठीक है तो इसका मतलब जितना करण्ट आ रहा है उतना ही करण्ट बाहर जा रहा है नोड पे कुछ भी करण्ट एकुमलेट नहीं होता तो इसका मतलब इनकमिंग करण्ट इएकवल टू आउटगोइंकरण्ट लिख सकते हैं यहापिर हमेग है, incoming current equal to outgoing current, ठीक है, तो जितना current पीछे से आ रहा है, उतना ही आगे की तरफ चला जाता है, जैसे कि पानी बैता है, current भी उसी तरह बैता है, तो मा लेते तीन चर टाइप आपस में connected है, तो जितना water आएगा पीछे से, जितनी volume, उतना ही आगे की तरफ चला जाता है, ठीक है, दूसरी बात, अब आते हैं इसके voltage rule पे, voltage rule क्या कहता है, माल लेते हैं हमारे पास एक circuit है, तो इस circuit में, जैस लूप के अंदर, जो हमारा sum होगा voltage का, वो 0 होगा, इसमें current 0 है, उसमें voltage 0 होगा, ठीक है बच्छो, इसका statement क्या कहता है, the algebraic sum of change in potential around any closed loop, हमारे पास यह circuit है, इसमें मैं दो लूप बना सकता हूँ, जैसे कि उपर वाले लूप ले लिया मैंने, और नीचे वाला भी लूप ले सकता हूँ, लूप हमारे आतों मैं सो clockwise मानो या anti-clockwise, मैं A, B, E, F, A, उपर जो यह box है, इसको मैंने माल लिया है, एंटि-clockwise direction में, तो इस लूप के अंदर हम अगर सारे potential को calculate करेंगे तो हमको 0 मिलेगा, यह सारी जो voltage यह वो 0 मिलेगी, ठीक है, उसी तरह same rule यहां पर apply करेंगे, ऐसा करने से क्या होगा, दो equation हमको भी लेगी, और दोनों को फिर solve करके हम current की value निकाल सकते हैं, ठीक है, तो जैसे कि हम इसको apply करते हैं, इस वैसे के definition यह है, कि algebraic sum of change in potential around any close loop, ठीक है, यह जो close loop है, इसके अंदर क्या है, resistance भी है, और cell भी है, तो वो होता है 0, तो जितने भी total potential calculate करेंगे, वो 0 होता ह है, पर यहाँ पर एक main बात आती है, sign की, plus किसको मानना है, minus किसको मानना है, ठीक है, अब देखो, जो मैं पहले उपर वाले loop में मान लेता हूँ, तो in loop, a, b, e, f, a, तो मुझको a से शुरू करना है, a, b, e, f, a, ठीक है, अब अब अबने जो loop माना है, anti-clockwise direction, हमको उसी direction में चलना है, अगर current हमारी direction में है, तो positive लेना है, अगर current हमारे सामने से आ रहा है, तो negative लेना है, ठीक है, जब अब इस loop में move करना शुरू करेंगे, अगर हमें battery का पहले negative terminal मिल रहा है, तो negative लेना है, अगर positive terminal पहले आ रहा है, तो positive लेना है, तो हम a से चलना शुरू करते है, ठीक है इधर कोई resistance नहीं है तो यहां पर कोई potential drop नहीं हो रहा है ठीक है फिर आते हम इधर हम जा रहे हैं करण्ट जो है हमारी सेम डारेक्शन में तो हमको लेना पड़ेगा क्या पोज्टिव तो पोटेंशल कैसे बनता है रजिस्टेंट मल्टीप्लाइं करंट इस वाली हमारा वायर है इसमें पोटेंशल कैसे क्यों करेंगे काई वंफ वाएट अाउन प्लस आई टू क्डाई से कर पंस नहीं काता करण्ट मृर्टिप्लाइं है फिर आते हैं वापस इस सेक्शन में कोई का रिजिस्टेंस नहीं है तो छोड़ो फिर आते हैं इधर लूप और करेंट दोनों सेम सेम डारेक्शन चल रहे हैं तो यहां पर लेना पड़ेगा प्लस i1 r1 ठीक है फिर जैसे हम आते हैं तो पहले हमको क्या टर्मिनल मिलता है नगेटी तो यहां पर लिखेंगे माइनस e1 एकवल टू 0 ठीक है उसी तरह हम आते हैं सेक्ट लूप में इन लूप b e d c b e d c वापस से b ठीक है अब इस लूप में हम जा रहे हैं करेंट और लूप हमारा सेम डारेक्शन में तो i1 प्लस i2 यहां पर हो गया r2 ठीक है फिर आएगा हमारा i2 multiply r3 फिर हमारे फिर negative मिल रहा है तो हमको i2 equal to 0 ठीक है यह हो गया हमारा सेकंड तो आप लोग को ऐसे ही करना है ठीक है अगर हम माल लेते कि इन दोनों को कि इस पूरे को अगर add करें ठीक है तो यह हो जाएगा हमारा e1 और e2 कोई बात रिस पर चोड़ते हैं इसके बेस पर कोश्चन करते हैं ठीक है तब आपको सब्सक्राइब तब रोग वारेकशन बात रह सब्सक्राइब कर अगरे जैसे के निदेखा और मैंने आपकी बार है यहां पर वेल्यूज रख दीख यह यहां पर पांच व्लक की बैटरी है यह यह पर रेजिस्टेंस वनों में जापक बीच में जो रहिस्ट हैं था वो दो हमका हैं अब हमको i1 और i2 वैल्यू पैल्कुलेट करनी है कितने आपके करन्ट हर बैटरी से निकल रहा है ठीक है यह फर्स्ट लूप हमने वही उसी दरा मानेंगे इसको मानेंगे हम एंटी क्लोक्वाइस डारेक्शन में और उसको क्लोक्वाइस डारेक्शन में ठीक है तो in लूप A, B, E, F, A तो A, B, E, F, A इस लूप में आ गए सबसे पहले हम जिब यहां से शुरू करते हैं तो दोनों सेम डारेक्शन में तो यहां पहेगा 2 multiply i1 plus i2 फिर दर जाते हैं दोनों same direction में current और loop हमारा तो 1 multiply i1 ठीक है पहले negative terminal मिल रहा है तो minus के 5 equal to 0 इसको solve कर लेते हैं तो यह आएगा 2 i1 plus 2 i2 plus i1 equal to 5 2 और एक हो जाएगा 3 3 i1 plus 2 i2 equal to 5 यह हो गए हमारी first equation same इसी तरह हमको दूसरी equation लगानी है और फिर इनको solve कर लेना है अब आते हैं in loop b c d e b b c d e चलो एक सेकंड एक सकी उल्टारेलिया हमने b e d c तो यहाँ पर मानूस को e और यह हो गया हमारा c ठीक है अब same direction में यह तो हमारा loop bc जा रहा है और current भी तो 2 i1 प्लस i2 यह सेम direction में तो i2 क्योंकि 1 ohm करें इस्टांस है अब हमको पहले मिलता है negative terminal तो minus 10 equal to 0 same करेंगे 2 i1 plus 2 i2 plus i2 equal to 10 ठीक है तो यह जाएगा हमारा 2 और एक 3 2 i1 plus 3 i2 equal to 10 यह गया हमारी second equation अब हमें क्या करना है हमें इनको solve करना है ठीक है अब इनको solve करने के लिए वह हमारे पुराने method होते हैं कि एक कोफिशेंट को बराबर करना है तो मैं इसमें multiply कर देता हूं 2 की और इसमें multiply कर देता हूं तो पहली एक्वेशन बनेगी 6 i1 plus 4 i2 equal to 10 यह बनेगी 6 i1 प्लस 9 i2 equal to 30 माइनस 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 हो जाएगा cancel यह पर बचेगा पूट इन वन वन में पूट करेंगे तो 3 i1 plus 2 यह हो गई हमारी 4 equal to 5 तो 3 i1 plus 8 equal to 5 8 उदर जाएगा तो 3 i1 equal to minus के 3 तो i1 आएगा हमारा माइनस 1 ampere अब इसको क्या मतलब है एक current positive आया एक negative आया positive का मतलब है हमने जो direction i2 की मानी है वह बिल्गूल ठीक है पर जो i1 की direction हमने denote की है circuit में उससे ulti direction में current flow हो रहा है ठीक है जैसे कि हमारी i2 की direction ठीक है i2 जा रहा है हाँ i2 की direction जो इस बैटरी से current निकलता हो तो ठीक निकलता है पर जो i1 की direction है वह ऐसे नहीं है वह जा रहे है राइट की तरह इसका मतलब जो सारा current हो 10 volt की battery से निकल रहा है ना कि 5 volt की battery से ठीक है क्योंकि bigger battery है तो current इसी से निकलेगा जैसे कि मैंने पहले वदाया था इनके दोनों से positive terminal join हो रहे है ना तो bigger battery होती है current उसी से निकलता है तो current इस battery अंदर जा रहा है ना कि इस battery से अब film में देखते हैं ठेका भच्छो तो इसका screen shoot ले सकते हैं आप और इसका भी ठीक है तो मिलते हैं अगली वीडियो में इसका कोन हम और करते हैं ठीक है बच्छो उल आज यह क्युक्षा में इतना ही मिलते अपने नेक्स वीडियो में